नमस्ते दोस्तों, आज हम मैदा के काजू बनाएँगे। ये नमकीन काजू चाय के साथ खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और बनाने में बहुत ही आसान है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले ढाई सौ ग्राम मैदा ले लिया है। अब थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और थोड़ी सी अजवाइन। अब टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देना है और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल देना है। अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर देना है एक बार। देखिए इस तरह से चम्मच से मिक्स कर देना है। अब थोड़ा सा रिफाइंड तेल डाल देना है। तेल इतना डालना है कि जैसे खस्ता काजू बने। देखिए इस तरह से मिक्स कर देना है और अच्छे से मोयन लगा लेना है। अब दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स कर देना है जिससे एक एक कड़ में अच्छे से मोयन लग जाता है। इस तरह रगड़ के मोयन लगाने से बहुत अच्छे खस्ता काजू बनते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। देखिए इस तरह से मसलते रहेंगे तो बहुत अच्छे से मोयन लग जाता है। देखिए मैदा को मुट्ठी बांधने से अच्छे से बंध जाता है, तभी परफेक्ट मोयन लगता है। अब नॉर्मल पानी से आटा गूँथ लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और नरम आटा नहीं गूँथना है, टाइट आटा ही गूँथना है, तभी खस्ता बनते हैं ये। देखिए अच्छे से मिक्स करते जाना है। अब थोड़ा सा पानी और डाल देना है और अच्छे से गूँथ लेना है। देखिए आटा अच्छे से गूँथ चुका है, बस चिकना ही करना है अब। अब इसको ढक के रख देना है दस मिनट के लिए, जिससे अच्छे से फूल जाता है आटा। दस मिनट बाद देखिए कितने अच्छे से फूल चुका है आटा और इसमें बूंदें कितनी अच्छी आ गई हैं। अब इसको एक बार फिर मसल लेना है। अब बड़ी बड़ी लोइयाँ काट लेना है। देखिए हमने चार लोइयाँ काट लिया है और अच्छे से चिकना कर लेना है। ऐसे ही चारों लोइयाँ चिकनी कर लेना है। अब एक लोई निकाल लेना और सारी लोइयों को ढक देना है। एक एक बेलते जाना है, इसको मोटा ही बेलना है, तभी काजू परफेक्ट बनते हैं। देखिए हमने बेल लिया है, इतना मोटा बेलना है। अब इसको काट लेना है काजू के साइज़ का। देखिए एक ढक्कन ले लेना है, दवाई का ढक्कन है, इस तरह से काट लेना है, बहुत आसानी से कट जाते हैं काजू। देखिए बहुत जल्दी जल्दी काजू कट जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। ये काजू बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। ऐसे ही सारे काजू काट लेना है।
देखिए कितने आसानी से कटे जा रहे हैं काजू और ये काजू खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। और आटा जो निकल रहा है उसको बाहर रखते जाना है, इसको फिर मिक्स करके बनाते जाना है। अब इनको एक थाली में रख लेना है। आटा फेंकना नहीं, इससे दोबारा बना लेना है। अब इनको तल लेना है। लो मीडियम फ्लेम पे ही तलना है इनको, जिससे अंदर तक अच्छे से पक जाते हैं और खस्ता हो जाते हैं। थोड़ी देर चलाना नहीं है, थोड़ी देर बाद चला देना इनको और धीमी आंच पे ही इनको पकाना है, तभी टेस्टी बनते हैं ये। देखिए थोड़ा थोड़ा पकने लगे हैं ये। कलर थोड़ा सा आ चुका है, थोड़ी देर और पका लेना इनको, तभी क्रिस्पी बनते हैं ये। देखिए कलर आ चुका है, इनको निकाल लेना है अब। देखिए देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं काजू। अब एक कटोरे में निकाल लेना है। अब सेकेंड बैच के भी तल लेना है, ऐसे ही सारे काजू तल लेना है और धीमी आंच पे ही तलना है। इनको भी निकाल लेना है। देखिए और भी काजू ऐसे ही तल लेना है। ये काजू खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। देखिए सारे काजू तल के तैयार कर लिया है। अब इसमें मसाला लगा देते, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देना है और थोड़ा सा चाट मसाला। अब थोड़ा सा गरम तेल डाल देना है। इससे बहुत अच्छे से मसाला चिपक जाता है। जो कढ़ाई वाला गरम तेल है उसी को डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। इससे मसाला बहुत अच्छा चिपक जाता है और अच्छे से मिक्स कर देना है। देखिए कितने टेस्टी काजू बनके तैयार हो चुके हैं। इनको एक दो महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।